दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी कार नई नवेली बनी रहे या रहे बिल्कुल साफ सुथरी और ढूंढ रहे हैं एक अच्छा वैक्यूम क्लीनर, तो ये वीडियो आपको हेल्प करेगा। इस वीडियो में मैं आपके लिए अनबॉक्स करने वाला हूँ टूसा के कार वैक्यूम क्लीनर का, जिसे मैंने अमेजॉन से मंगवाया था। ये सिर्फ ना एक कार वैक्यूम क्लीनर है, बल्कि आप इसको होम यूज के लिए भी यूज कर सकते हैं। तो कैसा है ये वैक्यूम क्लीनर, क्या क्या अटैचमेंट्स आपको इसके अंदर मिलती है, ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूँ। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेके आते रहें। ज़्यादा समय न लेते हुए चलिए शुरू करते हैं। कुछ इस तरीके के बॉक्स के अंदर आता है ट्यूसा का वैक्यूम क्लीनर, और इस तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे आपको वन ईयर की वारंटी मिल जाती है। इनिशियली आपको इसमें सिक्स मंथ्स की वारंटी मिलती है। आपको वेबसाइट पे जाके रजिस्टर करना होता है, जिससे कि आप वारंटी को एक्सटेंड कर सकते हैं फॉर नेक्स्ट सिक्स मंथ्स। तो टोटल आपको वन ईयर की इसमें वारंटी मिल जाती है। इसको आप गाड़ी को क्लीन करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। आपको अगर सोफा वगैरह अपना साफ करना है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके घर में पेट्स वगैरह और उनके बाल वगैरह आपके सोफे वगैरह पे या दूसरी जगहों पे गिरते हैं तो उन बालों को आप इस वैक्यूम क्लीनर की मदद से यूज़ कर सकते हैं। तो अभी मैंने सारी की सारी इनबॉक्स आइटम्स को बॉक्स से बाहर निकाल लिया है। आपको क्या क्या मिलता है एक एक करके आपको बताता चलता हूँ। सबसे पहले आपको दिखा देता हूँ, ये ट्वेल्व वोल्ट डीसी का जो पोर्ट है वो आपको इसमें के साथ मिलता है। अच्छी खासी वायर लेंथ आपको इसके साथ मिल जाती है। जब आप गाड़ी में अपनी ट्वेल्व वोल्ट डीसी की मदद से इस अपनी कार की क्लीनिंग करना चाहते हैं तो उस केस में आपको ये चीज़ फील नहीं होगी कि आपको वायर जो है वो छोटी पड़ेगी। अच्छी खासी लंबी वायर आपको मिल जाती है। हालांकि वायर की लेंथ कितनी है इसकी इन्फॉर्मेशन तो इनके मैनुअल वगैरह में नहीं दी गई है। इसके साथ साथ आपको मिल जाता है ये चार्जर। आप इस चार्जर की मदद से इस वैक्यूम क्लीनर को चार्ज कर सकते हैं। इसको फुल चार्ज होने में तीन से साढ़े तीन घंटे का टाइम लगता है, जो कंपनी क्लेम करती है, जिसे आगे आने वाले वीडियो में हम टेस्ट भी करेंगे। जब एक बार ये फुल चार्ज हो जाता है तो उसके बाद ये आपको बाईस मिनट का जो रन टाइम होता है वो दे देता है। और यहाँ पे आपको मिल जाता है ये यूजर मैनुअल। इस मैनुअल की मदद से आप देख सकते हैं कि किस तरीके से आप इस वैक्यूम क्लीनर को सेटअप कर सकते हैं और क्या-क्या ऑप्शंस आपको ये प्रोवाइड करता है। अब अगर मैं इसकी अटैचमेंट्स की बात करूं तो सबसे पहले आपको मिल जाता है ये क्रीवाइज नोजल। इसकी मदद से जो भी डीप स्पेसेस होते हैं वहां पर आप जाकर अपनी क्लीनिंग कर सकते हैं। अब अगर डीप स्पेसेस की बात करूं तो कई बार अगर आप जो सोफे होते हैं उनकी गद्दियों के बीच में जो जगह होती है उसको साफ करना चाहते हैं, इसकी मदद से आप उनको साफ कर सकते हैं। और इसके अलावा जो गाड़ी के जो सीट्स होती हैं उसके बीच में जो छोटे छोटे गैप्स होते हैं जहाँ पर कई बार मिट्टी रह जाती है या फिर चिप्स वगैरह के पीसेस रह जाते हैं और उनको अगर आप साफ करना चाहते हैं तो इस अटैचमेंट की मदद से आप साफ कर सकते हैं। इसके साथ साथ आपको ये मिल जाता है एक ब्रश, जिसकी मदद से अगेन आप फ्लोर वगैरह साफ करना चाहते हैं, गाड़ी का मैटिंग वगैरह साफ करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इसकी मदद से आप जो डस्ट वगैरह उसको कलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आप क्लीनिंग कर सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको मिल जाता है ये एक्सटेंशन होस। इस एक्सटेंशन होस की मदद से आप ऐसी जगह पे क्लीनिंग कर सकते हैं जहां पर कि ये जो दो अटैचमेंट्स दी गई हैं ये पहुंच नहीं पाती हैं। तो चाहे वो गाड़ी के सीट के नीचे की तरफ आपको क्लीनिंग करनी हो या फिर आपको फ्रिज के पीछे क्लीनिंग करनी हो या आपको अपने बेड के नीचे छोटी मोटी क्लीनिंग करनी हो तो उस केस में जितनी इसकी लेंथ दी गई है उसके अकॉर्डिंगली आप क्लीनिंग कर सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको मिल जाता है एक फिल्टर ब्रश। इस, इस फिल्टर ब्रश की मदद से आप फिल्टर को क्लीन कर सकते हैं और साथ ही साथ आपको मिल जाती है ये वैक्यूम क्लीनिंग की यूनिट। सामने की तरफ आप देखेंगे यहाँ पे ट्यूसा की ब्रांडिंग की गई है। अगर इसके वेट की मैं बात करूँ तो वन के जी इसका वेट है।
जो बहुत ज़्यादा हल्का तो मुझे नहीं लगा, लेकिन बहुत ज़्यादा भारी भी नहीं है, लेकिन आपको थोड़ा बहुत भार जो है वो फील होगा जब आप इसको यूज़ करेंगे। और साथ ही साथ जब आप इसमें अलग अलग तरीके की कोई भी ये अटैचमेंट लगाएंगे तो उस टाइम भी आपको ये थोड़ा भार फील होगा। ऊपर की तरफ आपको मिल जाते हैं ये बटन। जब आप इसको बिना वायर के यूज़ कर रहे हैं तो उस केस में आप ये जो आगे वाला बटन है इस तरफ को आपको यहाँ पे पुश करना है और आप देख सकते हैं कि बिना किसी वायर को कनेक्ट किए हुए आप इसको यूज कर सकते हैं। अगर आपको अपनी गाड़ी में क्लीनिंग करनी है और आप 12 वोल्ट डीसी वाला जो अटैचमेंट है उसकी मदद से क्लीनिंग कर रहे हैं तो उस केस में आपको इसको पीछे की तरफ करना है और उसके बाद ये ऑपरेट होता है। डिजाइनिंग काफी ज्यादा इंप्रेसिव है। और इसके अलावा यहाँ पे मेंशन भी किया गया है कि अगर इसका ये जो फिल्टर है अगर ये डस्टी है या वेट है तो इसमें सक्शन नहीं होता है, लेकिन अगर इस फिल्टर को आप क्लीन रखेंगे, ड्राई रखेंगे तो उस केस में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सक्शन जो होता है आपको ये प्रोवाइड कराता है। इसमें यह भी बताया गया है कि आप इस फिल्टर को जब भी यूज़ करें उसके बाद इसका जो फिल्टर है उसको धो दें। इसको फिल्टर को किस तरीके से आप देख सकते हैं तो उसको निकालना भी बहुत ईजी होता है। उसको निकालने के लिए यहाँ पे ये रेड कलर का एक बटन दिया हुआ है। इस बटन को जब आप प्रेस करेंगे तो ये वाली अटैचमेंट ओपन हो जाती है। अंदर की तरफ आप देखेंगे यहाँ पे जो होता है फिल्टर दिया जाता है। इस फिल्टर को निकालने के लिए ये बीच में एक बार दिया हुआ है, इस बार की मदद से आप इसको खींच सकते हैं और उसके बाद जो फिल्टर है कुछ इस तरीके की कवरिंग के अंदर दिया गया है, तो इस कवरिंग को आप कुछ इस तरीके से निकाल सकते हैं और ये जो है एक्चुअल आपका फिल्टर जो होता है देखने में लगता है। अब इसको अगर आपको क्लीन भी करना हो, अगर यहाँ पे डस्ट वगैरह आ जाए तो आप कुछ इस ब्रश की मदद से कुछ इस तरीके से इसको क्लीन कर सकते हैं। और उसके बाद जब आपको इसको बंद करना होगा तो अगेन आप इसको कुछ इस तरीके से यहाँ से बंद कर सकते हैं और बंद करने के बाद आपको इसको अगेन कुछ इस तरीके से यहाँ पे प्लेस करना है। तो जैसे ही आप इसको प्लेस करेंगे उसके बाद जो इसकी मेन अटैचमेंट है उसको आप कुछ इस तरीके से यहाँ पे प्लेस कर सकते हैं और ये अपने आप ऑटो लॉक हो जाता है। तो आप देखेंगे कि इसको ओपन करना और इसको क्लोज करना भी काफी ज्यादा ईजी है। अब एक एक करके मैं जो अटैचमेंट्स इसके साथ दी हुई है वो भी एक बार आपको लगा के दिखा देता हूँ। सबसे पहले जो आपकी क्रिवाइस अटैचमेंट जो है उसको आप किस तरीके से लगा सकते हैं, तो इसमें जो पतला वाला पार्ट है उसको आपको बाहर की तरफ रखना है और जो मोटा वाला पार्ट है इस तरफ, ये जो मोटा वाला पार्ट है इसको आप अंदर की तरफ कुछ इस तरीके से लगा सकते हैं। तो जब आप इसको लगाएंगे तो बिल्कुल फिट हो जाती है और उसकी मदद से आप क्लीनिंग वगैरह कर सकते हैं। अब एक बारी जो नेक्स्ट अटैचमेंट है उसको भी मैं आपको लगा के दिखा देता हूँ, जो कि ये ब्रश अटैचमेंट। ये इसको लगाना भी बहुत सिंपल है, कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे ब्रश वाली जो अटैचमेंट है उसको लगा सकते हैं और उसके बाद जो क्लीनिंग वगैरह है उसको कर सकते हैं। इस एक्सटेंशन होस को लगाने के लिए जो इसका पतला वाला हिस्सा है आपको उसको अंदर की तरफ यहाँ पे लगाना है। पतला वाला हिस्सा जो है पूरा अंदर चले जाता है और उसके बाद जो ये चौड़ा वाला हिस्सा है इसकी मदद से आप यहाँ पे इजीली क्लीनिंग वगैरह कर सकते हैं। इसमें सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी होती है जिसको कि चार्ज करने में तीन से साढ़े तीन घंटे का समय लगता है और आपको बाईस मिनट का ये रन टाइम दे देता है। अब अगर इसके नॉइज लेवल की बात करूँ तो नॉइज लेवल भी आपको इसमें डिसेंट मिलता है। बहुत ज़्यादा तेज नॉइज इसमें आपको नहीं मिलेगा, बहुत ज़्यादा लो नॉइज इसमें आपको नहीं मिलेगा। एक बार आपको नॉइज में सुना भी देता हूँ।
इस वैक्यूम क्लीनर के साथ आपको ये बैग भी मिल जाता है, जिस बैग में आप सारी की सारी अटैचमेंट्स और वैक्यूम क्लीनर को रख सकते हैं। तो क्या सारी की सारी चीज़ें इसके अंदर आ जाती हैं या नहीं आ जाती, वो भी एक बारी मैं आपको टेस्ट करके दिखा देता हूँ। तो अभी ये जो वैक्यूम क्लीनर है मैंने इसको इसके अंदर रखा है। अब जो इसके अटैचमेंट्स है एक एक करके मैं अंदर डालता हूँ। इसके जो भी चार्जर्स इसके साथ मिले हैं या जो भी इसके साथ अटैचमेंट मिली है, तो आप देखेंगे सारी की सारी जो अटैचमेंट्स हैं वो ईजिली आप इसके अंदर कैरी कर सकते हैं। इसके साथ साथ ये जो सबसे बड़ी अटैचमेंट है इसकी, ये भी मैं यहाँ पे अभी अंदर डाल देता हूँ। और उसके बाद हम देखते हैं कि क्या ये जो चेन है हम इसको बंद कर पाते हैं या नहीं कर पाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि सारी की सारी अटैचमेंट्स को डालने के बाद भी चेन जो है वो आराम से बंद हो जाती है। यानी कि अगर आप अपनी घर पे भी इसको रखना चाहते हैं, अपनी गाड़ी पे इसको रखना चाहते हैं, तो उस केस में आप इजीली इन सारी अटैचमेंट को एक साथ रख सकते हैं। और सबसे अच्छी बात इस वैक्यूम क्लीनर की ये है कि ये मल्टीपर्पज वैक्यूम क्लीनर है। ना सिर्फ आप इसको अपनी गाड़ी में यूज़ कर सकते हैं, घर की छोटी मोटी क्लीनिंग के अंदर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो आपने देख ही लिया होगा। अगर अभी भी आपके मन में इस वैक्यूम क्लीनर से रिलेटेड कोई सवाल है तो आप हमारे कमेंट सेक्शन पर जाकर हमसे पूछ सकते हैं। आगे आने वाली वीडियो में हम आपको इसकी पूरी की पूरी टेस्टिंग दिखाएंगे, जिसमें कि आपको इसका मैक्सिमम यूज करके हम दिखाएंगे अलग अलग सिनेरियोज में, जिससे कि आपको पता चले कि किस तरीके का ये वैक्यूम क्लीनर है और कितनी हार्ड क्लीनिंग ये करता है। दोस्तों वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।